तो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, कहानी का टाइटल तो आपने पढ़ ही लिया होगा, छोटे छोटे मगर डरावने किस्से। आपको ये किस्से सुनने के बाद जरूर कुछ सीखने को मिलेगा। बस आप यूं ही साथ बनाए रखें। बस दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं और पहली ही बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑल पे कर लीजिए। दोस्तों, साथ ही अगर आप ये चाहते हैं कि मैं आपकी कहानियों को अपनी आवाज़ दूं तो कहानियां सुनने के बाद आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मेरी आईडी है Mahesh arya यूट्यूबर। कहानियों के बाद मैं आप सबको वहीं मिलूंगा। तो दोस्तों, बिना देरी किए जल्दी से अपने अपने हेडफोन लगाएं और शुरू हो जाएं मेरे यानी महेश के साथ। दोस्तों, मेरा नाम राहुल है और मैं आसाम का रहने वाला हूं। आज जो कहानी मैं आप सभी को सुनाने जा रहा हूं वो मेरे ही साथ घटी एक सच्ची घटना है। दोस्तों, ये घटना तब की है जब मैं स्कूल में पढ़ाई करता था। उस वक्त मैं इलेवेंथ क्लास में पढ़ता था। दोस्तों, वैसे तो मेरा स्कूल मेरे घर से सत्तर किलोमीटर की दूरी पर था, इसीलिए मैं स्कूल के आसपास ही रेंट पर कमरा लेकर रहता था। सच कहूं तो जब मैं उस कमरे में रहने लगा तो शुरुआत के कुछ दिनों तक तो बिल्कुल सब कुछ ठीक था। वहां रेंट पर दो कमरे थे। एक कमरे में मैं रहता था और दूसरे कमरे में एक कपल रहा करते थे, मगर मैं अपने कमरे में बिल्कुल अकेला रहता था। दोस्तों, कुछ दिन बीत जाने के बाद मेरे एग्जाम नज़दीक आ गए थे, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा समय अपनी पढ़ाई में ही व्यतीत करता था। इसी तरह एक दिन मैं अपनी पढ़ाई कर रहा था तो पढ़ाई करते करते मेरी कब आंख लग गई मुझे खुद ही नहीं पता चला। पर जब मेरी आंखें खुली तो मैंने अपने कमरे की दीवार घड़ी की तरफ हल्की सी नज़र घुमाई। मैंने देखा उस समय रात के दो बज रहे थे। थोड़ी देर बाद अचानक ही कमरे की लाइट भी चली गई। मैंने कैंडल जलाई और मैं पढ़ाई करने बैठ गया। मुझे पढ़ते हुए कुछ ही समय हुआ था कि अचानक ही मेरे कमरे के दरवाजे के बाहर से किसी की आवाज़ सुनाई थी। वो आवाज़ कुछ इस तरह की थी जैसे कोई मुझसे कह रहा था कि राहुल सती, दरवाज़ा खोलो। दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि नेपाली भाषा में सती का मतलब दोस्त होता है। और वैसे भी मैं जिस कमरे में रहता था उस कमरे की हालत कुछ खास नहीं थी। यहाँ तक कि कमरे के अंदर से कुंडी भी नहीं लगती थी। बस इसीलिए मैंने बम्बू स्टिक से अंदर से दरवाजे को बंद किया हुआ था। पर जब उसने बाहर से आवाज़ लगाई तब उसी बीच उसने एक बार दरवाज़ा भी खटखटाया, जिसके कारण वो अंदर से लगाई गई बम्बू स्टिक भी अपनी जगह से खिसक गई। फिर मैंने काफ़ी हिम्मत करके बाहर की ओर देखा, लेकिन मुझे वहां पर कोई भी नहीं दिखाई दिया।
मेरे सामने वाले कमरे के लोग भी शायद उस समय सोए हुए थे, इसीलिए मैंने उन्हें भी कोई आवाज़ नहीं लगाई। इसके बाद मैंने सोचा कि मेरा सो जाना ही ठीक रहेगा। मैंने चुपचाप दरवाजे को बंद किया और सामने कैंडल जलाकर रख दी। धीरे धीरे पता नहीं कब मेरी आंखें दोबारा लग गई और मैं सोने लगा। पर दोस्तों, कुछ देर बाद फिर से मेरी नींद टूट गई। जब मैंने अपनी आंखें खोली तो मैंने कैंडल की रोशनी से देखा कि दरवाजे के सामने दो लोग खड़े थे। उसमें से एक आदमी लगभग ग्यारह फीट लंबा था और दूसरा चार फीट। उनके शरीर के रंग भी हरे रंग के लग रहे थे। ये नज़ारा देख मैं बहुत ज़्यादा डर गया था। मैं तुरंत चिल्लाते हुए सामने वाले कमरे के ऊपर से कूद गया। उस रात शायद उस औरत का पति कमरे में नहीं था, जबकि उसकी बीवी कमरे में अकेली थी। वो औरत आठ महीने की गर्भवती थी। मुझे अच्छी तरह याद है, जब मैं कूदा तो मेरे कूदने की वजह से उस औरत की नींद खुल गई थी। वो भी अचानक जोरों से चिल्लाने लगी, पर मैं वहां से निकलकर बाहर रोड की तरफ भागने लगा। भागते भागते मैंने सोचा कि एक बार अपने कमरे में जाकर चेक करता हूं। मैं ठीक वापस मुड़ा और जब मैं अपने कमरे में पहुंचा तो मैंने देखा कि कमरे के सामने एक बड़ा सा नाला है जिसके पास लोग कूड़ा वगैरह फेंकते हैं। वहां ठीक मैंने एक आदमी को देखा जिसने काले रंग के कपड़े पहने हुए थे। वो ठीक मुझे ही घूर रहा था। वो देखता देखता मुझे हंस भी रहा था। मैंने हिम्मत करी और चुपचाप अपने कमरे में चला गया। मैं इतना थक चुका था कि मुझे तुरंत ही नींद आ गई। जैसे तैसे सुबह हुई और मेरी तबीयत खराब हो गई। मेरी तबीयत कुछ दिनों तक वैसी ही रही। जब मुझे लगा कि मैं ठीक नहीं हो पा रहा हूं तो मैंने एक लामा ओझा को अपने आप को दिखाया। उन्होंने मुझे देखते ही कहा कि तुम्हारे ऊपर किसी का साया है। उन्होंने तुरंत मेरे ऊपर झाड़ फूंक किया और मुझे नसीहत दी कि तुम उस कमरे को छोड़ दो। दोस्तों, उसके बाद मैंने वो कमरा छोड़कर कहीं दूसरी जगह कमरा ले लिया था। एक दो दिन में ही मेरी तबीयत भी एकदम ठीक हो गई थी। मगर दोस्तों, कुछ समय बाद मेरे पास एक खबर आती है। मुझे पता चला कि जिस कमरे में कपल रहते थे, जिसकी बीवी गर्भवती थी, उसकी एक बेटी हुई, जो कि होने के एक महीने बाद ही अचानक से गुजर गई। सुनने में आया कि इसके बाद उन लोगों ने भी वो कमरा खाली कर दिया था। पर दोस्तों, मेरे साथ जो हुआ वो भी कुछ कम नहीं था। अब ना जाने उस कमरे या उस बिल्डिंग में ऐसा क्या था, ये तो मुझे नहीं पता, मगर मेरे साथ जो कुछ भी हुआ वो सब कुछ आपके सामने है।
तो दोस्तों देखा आपने, ये थी राहुल की कहानी। दोस्तों कहते हैं कई बार ज़्यादा पढ़ाई करने के कारण किसी किसी को अजीब सपने आने लग जाते हैं। हालांकि राहुल ने जो कुछ भी देखा या जो कुछ भी किया उस पर मैं तो क्या, कोई भी पूरी तरह यकीन नहीं करेगा। बाकी दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल तब तक मैं आपको ले चलता हूँ हमारी आज की दूसरी कहानी की तरफ। आइए सुनते हैं। दोस्तों मेरा नाम नौशीन है, मैं बांग्लादेश ढाका का रहने वाला हूँ और ठीक आज जो कहानी मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ वो घटना मेरे मामा जी के घर पर घटी एक सच्ची घटना है। दोस्तों मेरे मामा जी ने एक नया घर बनाया था और जहाँ पर उन्होंने घर बनाया था वहाँ पर पहले टॉयलेट बना हुआ था। सब कुछ तोड़कर उन्होंने दो मंजिल का मकान बना दिया। उस घर पर मेरे मामा जी का बड़ा बेटा रहता था, क्योंकि वो बिल्डिंग बनने के बाद ही मेरे भाई की शादी हुई थी। लेकिन शादी के कुछ दिनों बाद ही उनके साथ कुछ ऐसा गलत हुआ जिसके बारे में सोचकर आज भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दोस्तों शादी के कुछ ही महीनों बाद ही पता नहीं भैया को ऐसा क्या हुआ कि जिसके बारे में शायद किसी को भी नहीं पता था, जिसके बाद से ही उनकी आवाज़ में परिवर्तन हो गया। उनकी आवाज़ एकदम लड़कियों की तरह हो गई थी। वो सबसे कहने लगे कि मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगी, सबकी जान ले लूंगी। पर जब जब भैया को होश आता तो वो एकदम खामोश हो जाते। एक दिन उनकी आंखें लाल हो रखी थी। वो सबसे पूछ रहे थे कि उन्हें क्या हुआ है। इसके दो दिन बाद मेरी छोटी बहन आंगन में टहल रही थी। टहलते टहलते उसने देखा कि उसके सामने एक परछाई गई। इसके बाद भैया ने अपनी गाड़ी निकाली और एक जंगल की तरफ चले गए। उस जंगल में भाई लोगों का बिजनेस भी था। भाई वहां से काम करके वापस आ रहे थे कि रास्ते में ही उनके सर में बहुत तेज दर्द होना शुरू हो गया, पर वो जैसे तैसे घर चले आए। इसके बाद भाई की तबीयत खराब रहने लगी। हमने बहुत मौलवी जी को घर पर बुलाया। मौलवी जी ने उन्हें एक ताबीज़ दिया जो कि तीन दिन बाद ही कहीं गुम हो गया। इसी तरह एक दिन फिर फकीर जी आए। उन्होंने जब भाई को देखा तो उन्हें शक हुआ। तब उन्होंने बताया कि ये घर ही श्रापित है, इसीलिए इसकी ये हालत है। धीरे धीरे दिन गुजरते रहे। भाई की एक बेटी हुई और जब वो तीन साल की हुई तो एक दिन अचानक भाई ने अपनी बेटी का गला दबा दिया। उस बीच उसने भाभी जी को अपने पास नहीं आने दिया। इस हादसे के कुछ दिनों बाद भाभी जी भाई के डर से अपने मायके चली गई। उनके जाने के बाद एक बड़े जाने माने मौलवी जी घर पर आए। उन्होंने तुरंत भाई को एक ताबीज दिया और साथ ही घर को छोड़ने की सलाह भी दी। मौलवी जी के बताए अनुसार भाई ने वैसा ही किया। वो उस घर को छोड़कर दूसरे घर में रहने लगा। दोस्तों यकीन कीजिएगा, तब से अब तक सब कुछ ठीक है और अब तो उनके तीन बच्चे भी हैं।
तो दोस्तों देखा आपने, ये थी नौशीन की कहानी। दोस्तों इनकी कहानी थोड़ी अटपटी लगी, इसीलिए आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इनकी कहानी कैसी लगी। फिलहाल हम चलते हैं अपनी तीसरी कहानी की तरफ, आइए सुनते हैं। दोस्तों मेरा नाम अंश है और आज जो कहानी मैं आप सभी को सुनाने जा रहा हूँ वो मेरी माँ के साथ घटी एक सच्ची घटना है। दोस्तों ये बात दरअसल उन्नीस सौ बयानवे की है। एक दिन मेरी माँ अपने घर की छत पर बिल्कुल अकेली बैठी हुई थी। मेरी माँ जिस मकान में रहती थी उस बिल्डिंग में उन्नीस लोगों का परिवार रहता था। वो बिल्डिंग काफ़ी बड़ी थी तो उसी तरह उसका छत भी बहुत ज़्यादा बड़ा था। उन दिनों मेरी माँ की पड़ोसन, जिनकी अभी नई नई शादी हुई थी, उसके पति बच्चों को ट्यूशन पढ़ाया करते थे। वो बच्चों को पढ़ाकर रात को ग्यारह बजे तक घर आते थे। तब तक मेरी माँ और वो आंटी जिनकी नई नई शादी हुई थी, वो दोनों छत पर बैठकर आराम से बातें करते थे। एक दिन वो ऐसे ही बातें कर रहे थे कि तभी अचानक से उन आंटी के गेट पर बैल बजने की आवाज़ सुनाई थी। आवाज़ सुनकर आंटी जी ने मेरी माँ से कहा कि आप यहीं रुकिए, मैं नीचे देखकर आती हूँ, शायद मेरे घर के बाहर कोई आया हुआ है। इतना कहकर वो छत से नीचे चली गई। मेरी माँ चुपचाप वहीं बैठी रही और कुछ देर बाद माँ को लगा कि उनके पीछे कोई खड़ा है। माँ को लगा कि शायद वो आंटी आ गई, इसीलिए माँ ने बिना पीछे देखे ही कहा कि आ गए आप, तुम्हारे घर पर कौन आया था? पर पीछे से कोई जवाब नहीं आया। माँ ने सोचा कि मैं दो बार पूछ चुकी हूँ, लेकिन ये कोई जवाब क्यों नहीं दे रही है। यही सोचकर वो पीछे मुड़ी तो देखा कि उनके सामने एक आदमी खड़ा था। उस आदमी के दोनों हाथ नहीं थे। ये सब देखकर माँ बहुत डर गई, लेकिन वो साया मेरी माँ के पास आकर बैठ गया। इसी बीच उस आंटी की ऊपर आने की आवाज आई। वो आंटी जैसे ही ऊपर आई तो आंटी ने मेरी माँ से पूछा कि आप किससे बातें कर रहे हो? माँ ने जवाब दिया कि मैं भैया से बातें कर रही हूँ जिनके हाथ नहीं हैं। आंटी ने कहा कि मगर यहाँ पर तो कोई भी नहीं है। आंटी जी की ये बात सुनकर मेरी माँ और ज़्यादा डर गई। इसके ठीक अगले दिन से माँ को काफ़ी तेज़ बुखार आ गया, पर जब धीरे धीरे माँ ठीक हुई तो आंटी जी ने बताया कि वो मकान के सबसे लास्ट में रहने वाले मिश्रा जी का लड़का था। आज से सत्रह साल पहले उसने खुदकुशी कर ली थी क्योंकि वो किसी से प्यार करता था। उस लड़की ने उसे ठुकरा दिया था, जिसके कारण ये सदमा वो सह नहीं पाया। उसने ठीक इसी छत से कूदकर अपनी जान दे दी थी। और तो और वो जब छत से नीचे गिरा तो उसके दोनों हाथ बीच में कहीं फंसकर कट गए थे। वो और कोई नहीं, शायद वही था। दोस्तों ये सब सुनने के बाद मेरी माँ बहुत डर गई थी। उन्हें तो बिल्कुल भी नहीं पता था कि जो कुछ भी उनके साथ हुआ क्या वो वाकई सच था। पर खैर जो भी हो, आज माँ बिल्कुल ठीक है।
तो दोस्तों, देखा आपने, ये थी अंश की माता जी की कहानी। दोस्तों, कहानी लाजवाब थी, मगर थोड़ी छोटी थी, पर कर भी क्या सकते हैं, जिसकी जितनी कहानियां होती हैं मैं सब कुछ आपके सामने रखता हूं। इसी तरह चलते हैं हम अपनी आज की चौथी कहानी की तरफ, आइए सुनते हैं। दोस्तों, मेरा नाम आशीष है, मैं उत्तम नगर दिल्ली का रहने वाला हूं। आज जिस घटना के बारे में मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वो घटना मेरे ही आसपास में घटी एक सच्ची घटना है। दोस्तों, मैं आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं कि ये कहानी किसी भूत प्रेत से जुड़ी नहीं है। ये कहानी हमारी बहू बेटियों की सुरक्षा के लिए है। मैं बस यही चाहता हूं कि हम सबकी सारी बहू बेटियां सुरक्षित रहें। दोस्तों, एक बार की बात है, हमारे पड़ोस में एक लड़की जो कि रोजाना ऑफिस जाया करती थी, उसके घर में माता पिता और उसका एक भाई था। वो लड़की हर रोज की तरह ऑफिस जा रही थी। उसे रास्ते में एक लड़का मिला। वैसे बता दूं कि हमारे एरिया में सुबह के समय थोड़ा सुनसान रहता है, तो ठीक उस लड़के ने उसका नाम पूछा। उसने कहा कि मैडम जी, आप मुझे ये पता बता दीजिए, आप तो यहीं की रहने वाली हैं। दोस्तों, जब उस लड़की ने वो पता देखा तो कुछ देर बाद वो लड़की अपने होश में ही नहीं थी। ऐसा हुआ मानो कि वो सब कुछ भूल गई। देखकर ऐसा मालूम पड़ता था कि जैसे उसे किसी ने वश में कर लिया हो। इसके बाद वो लड़की शाम तक कहीं भी नहीं मिली। उसके घरवाले उसे लगातार ढूंढते रहे, पर जब रात को उसे होश आया तो वो हमारे ही घर के आसपास एक खाली एरिया में मिली। दोस्तों, उस लड़की के साथ बहुत कुछ बुरा हुआ था। वो घर पर आकर बहुत रो रही थी। उस वक्त उसके साथ जो कुछ भी हुआ वो बताने के लायक भी नहीं है। बाकी आप सब समझ ही सकते हैं। दोस्तों, मेरा इस कहानी के माध्यम से आप सभी को एक संदेश देना है कि आप हमेशा सावधान रहें। आप कहीं भी अकेले जाएं तो सतर्क रहें। कोशिश कीजिए कि आप कभी भी सुनसान जगहों पर ना जाएं। आपने इस कहानी में सुना कि कैसे उस लड़के ने उस लड़की को कुछ ही सेकंड में बेहोश कर दिया, जिसके बाद उसके साथ बहुत कुछ बुरा भी हुआ जो कि उसने कभी सोचा भी नहीं होगा। सच कहूं तो आजकल क्राइम करने के कई सारे तरीके आ गए हैं जिनके बारे में हम सोच भी नहीं पाते हैं। बस मेरी आप सभी से यही गुजारिश है कि प्लीज़ आप अपनी बहन और बेटियों का ध्यान रखें। तो दोस्तों, देखा आपने, ये थी आशीष की एक समझदारी वाली कहानी। हालांकि दोस्तों, हमारे इस चैनल पर इस कहानी का कोई मतलब नहीं बनता है, मगर दोस्तों, जहां बात समझदारी और सूझबूझ की हो तो मुझे दो शब्द कहने में कोई आपत्ति नहीं है। मैं धन्यवाद करता हूं आशीष का, उन्होंने एक छोटी सी घटना के माध्यम से हम सभी को बहुत अच्छी सूचना दी है।
मैं उम्मीद करूंगा कि हमारे इस चैनल पर जो भी इन कहानियों को सुन रहा है वो ज़रूर इस कहानी को सुनकर इस पर अमल करेगा। बाकी दोस्तों, मैं ले चलता हूं आपको हमारी आज की अगली कहानी की तरफ। आइए सुनते हैं। दोस्तों, मेरा नाम उषा है, मैं बनारस की रहने वाली हूँ। आज जो कहानी मैं आप सभी को सुनाने जा रही हूँ वो मेरे साथ घटी एक सच्ची घटना है। दोस्तों, ये बात साल उन्नीस सौ पचानवे की है। उस समय मैं बहुत छोटी हुआ करती थी। उसी दौरान एक दिन मेरे पिताजी का एक्सीडेंट हो गया था। हमें तुरंत उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा। उन्हें ठीक बनारस के हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था। वैसे अभी मेरी शादी पीलीभीत में हुई है। उस वक्त मेरे पिताजी के साथ हॉस्पिटल में मेरी माँ और मैं रुकी हुई थी। सच कहूँ वैसे तो हॉस्पिटल बहुत डरावना था, और तो और जिस कमरे में मेरे पिताजी को एडमिट किया था उसी के ठीक सामने मुर्दा घर वाला वार्ड भी था। उस वार्ड में सुबह शाम लाशें ही लाशें देखने को मिलती थी। इसी तरह एक रात मेरे चाचा जी हमारे साथ वही हॉस्पिटल में रुके। उस वक्त हम सब सो रहे थे कि आधी रात में चाचा जी की नींद अचानक खुल गई और वो उठकर बैठ गए। जब हमने उनसे पूछा कि क्या हुआ तो पूछने पर उन्होंने बताया कि किसी ने उन्हें ज़ोर से थप्पड़ मारा था। हमें ये सुनकर बड़ा अजीब लगा। मैं तो बहुत ज़्यादा डर गई थी, पर खैर सुबह होते ही चाचा हॉस्पिटल से चले गए। पूरा दिन बीत जाने के बाद रात में मैं और मेरी माँ सो रहे थे, पर आधी रात बाद मेरे पिताजी पीने के लिए पानी मांगने लगे। जब माँ ने घड़े में देखा तो वहाँ पानी ही नहीं था। माँ जैसे ही पानी देने के लिए उठी तो पाया कि घड़े में तो पानी ही नहीं है और ठीक पानी का हेड पंप बाहर लगा हुआ था। माँ को बाहर जाने में डर लग रही थी, मगर उस वक्त पिताजी को बहुत तेज प्यास लगी हुई थी। मैंने तुरंत माँ से कहा कि पानी लेने मैं चली जाऊं, तो माँ ने मुझे साफ मना कर दिया। पर दूसरी तरफ मुझसे पिताजी की ऐसी हालत देखी नहीं जा रही थी। मैंने माँ से कहा कि मैं पानी लेकर आती हूँ। मैं बाहर पानी लेने के लिए चली गई और जैसे ही हेडपंप के पास पहुंची तो मैंने देखा कि वहां पर एक औरत नीचे सर झुकाए बैठी थी। वो हेडपंप भी ठीक पीपल के पेड़ के नीचे था। मैंने तुरंत अपने घड़े में पानी भरा और उस औरत से पूछा कि आप इस समय यहाँ पर क्यों बैठी हो? उस औरत ने मेरी बातों का कोई जवाब नहीं दिया। वो बिल्कुल चुपचाप थी। मैंने उससे दोबारा पूछा पर उसने फिर से कोई जवाब नहीं दिया। इसके बाद मैं पानी लेकर अंदर माँ पिताजी के पास आ गई। पर दोस्तों, इस कहानी में सबसे डर की बात तो यह है कि मुझे अगले दिन पता चला कि उस पीपल के पेड़ पर एक चुड़ैल रहती है। अब दोस्तों, ये सच है या झूठ ये तो मुझे नहीं पता, पर मैं शुक्रिया अदा करती हूँ ऊपर वाले का कि मेरे साथ कुछ भी नहीं हुआ।
तो दोस्तों देखा आपने, ये थी उषा की कहानी। उम्मीद करता हूँ उनके पिताजी बिल्कुल ठीक होंगे। बाकी आप लोगों को क्या लगता है, क्या सच में वो एक चुड़ैल थी? क्या सच में वहाँ कोई था? ये तो अब आप ही बता सकते हैं। बाकी मैं ले चलता हूँ आपको ऐसी ही एक और छोटी सी कहानी की तरफ। आइए सुनते हैं। हेलो दोस्तों, मैं अपना नाम और पता गुप्त रखना चाहता हूँ, पर आज जो कहानी मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ वो मेरे साथ घटी एक सच्ची घटना है। दरअसल ये बात सर्दियों के मौसम की है। उस वक्त हम सभी लोग घर के अंदर सोते थे। मैं ठीक अपने दादा और दादी जी के साथ सोता था। एक दिन मैं बेड पर बिल्कुल अकेला सो रहा था कि आधी रात में अचानक से मेरे ऊपर कुछ गिरा। मुझे ऐसा लगा कि जैसे कोई औरत हो। मैं उस समय बहुत डर गया था। मैं हड़बड़ा के खड़ा उठ गया और सीधा मेरी नज़र दीवार पर लगी घड़ी की तरफ पड़ी। मैंने समय देखा तो रात के दो बज रहे थे। मैं डर के मारे अपना पूरा चेहरा ढककर चुपचाप सो गया। मुझे ऐसा लगने लगा कि जैसे कोई मेरे ऊपर चल रहा है। दो मिनट तक तो ऐसे ही चलता रहा, फिर थोड़ी देर बाद ही कोई मेरी रजाई के अंदर घुस गया। मैं सच में बहुत डरा हुआ था। डर के कारण मेरे मुंह से कोई आवाज़ भी नहीं निकल रही थी। मैं जैसे तैसे अपने बिस्तर से उठा और इधर उधर देखा तो वहां कोई भी नहीं था। फिर मैं चुपचाप दोबारा सो गया, लेकिन दस मिनट बाद मुझे ऐसा लगने लगा कि कोई मेरे सर पर नाखून मार रहा था। मैं एक बार फिर अचानक से उठा, पर इस बार भी इधर उधर कोई नहीं दिखा। मैंने तुरंत ही ये बात अपने घर वालों को बताई तो उन्होंने भी यही कहा कि कोई चूहा होगा। पर इसके अगले दिन जब मैंने सुबह अपनी माँ से इस बारे में पूछा तो माँ ने मुझे बताया कि तुम गलत तरफ अपने पैर रखकर मत सोया करो, तुम गलत दिशा में पैर रखकर सोए थे, इसीलिए तुम्हारे साथ ऐसा हुआ। दोस्तों, सच कहूं तो ये बात सुनकर मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया, क्योंकि अक्सर आप लोग भी तो अपने घर पर किसी भी तरफ पैर रखकर सोते होंगे। क्या सच में आपके साथ या किसी के साथ भी ऐसा हुआ हो तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बस इतनी सी ही थी ये कहानी। तो दोस्तों देखा आपने, इन्होंने अपना नाम तो नहीं बताया, पर हाँ एक चीज़ मैंने गौर की है, इन्होंने जो कहानी बताई, ऐसी कहानियां मैंने पहले भी कई लोगों के मुंह से सुनी है। बाकी आपको क्या लगता है नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अब वक्त हो चुका है हमारी आज की आखिरी कहानी का, आइए सुनते हैं।
दोस्तों, मेरा नाम जगदीश राजपूत है। मैं छत्तीसगढ़ के बिलासपुर का रहने वाला हूँ। दोस्तों, ये बात 2016 की है। उस समय मैं अपने बड़े पापा के बेटे के साथ गाड़ी सीखने गया हुआ था। दूसरी तरफ हम लोग और भी काम करते थे, जैसे कि हम लोग शनिवार के दिन शराब फैक्ट्री से शराब लेकर बिलासपुर के एक गोडाउन में रखने जाते थे। एक दिन वहां जाकर हमें पता चला कि हमारी गाड़ी से सोमवार तक शराब खाली नहीं होगी। ये बात सुनकर मेरे भाई ने मुझसे कहा कि तू गाड़ी में ही रुक जा और मैं सोमवार को सुबह दस बजे यहाँ आ जाऊंगा। मैंने भी कहा कि ठीक है। इसके बाद मेरा भाई घर चला गया। फिर मैं शाम के सात बजे बाहर से खाना खाकर गाड़ी के पास आकर बैठ गया। वो महीना जून का था, गर्मी भी बहुत थी। मैंने सोचा कि गाड़ी के बाहर ही सो जाता हूँ। वहाँ पर एक प्लेटफॉर्म जैसा भी बना हुआ था। मैंने उसी पर बिस्तर लगाया और चुपचाप सो गया। वैसे वहाँ पर करीब दस या बारह गाड़ी खड़ी थी और बाकी सब अपने अपने घर चले गए। अब मैं वहाँ पर बिल्कुल अकेला सोया हुआ था। अचानक रात को मुझे किसी ने खींचकर नीचे गिरा दिया और मेरी नींद टूट गई। उस समय बारिश भी हो रही थी। मैं पूरा भीग गया था। मैंने इधर उधर देखा तो मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। इसके बाद मैंने सोचा कि शायद मैं ही फिसलते हुए नीचे गिर गया होऊंगा। फिर मैंने अपने कपड़े बदले और गाड़ी में आकर सो गया। लेकिन दोस्तों, मेरे सोने के थोड़ी देर बाद जो कुछ भी मेरे साथ हुआ शायद आपको यकीन नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त मुझे किसी ने गाड़ी से बाहर फेंक दिया था। मेरे हाथ पैरों से खून बहने लगा। वैसे भी वहां ज़मीन पथरीली थी तो ऊपर से गिरने के कारण मुझे चोट लग गई थी। मैं बहुत ज़्यादा डर गया था और साथ ही काफ़ी घबराया हुआ भी था। मुझे समझ आ रहा था कि यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ है। मैंने तुरंत हनुमान जी का नाम लिया। फिर पूरी रात में हनुमान जी का नाम लेता रहा। सुबह होते ही मैंने बड़े भाई को कॉल किया और उससे डरते हुए स्वर में बात की। मैंने उसे रात के बारे में पूरी बात बताई। मेरी सारी बातें सुनकर मेरे भाई ने मुझसे कहा कि तू पहले हॉस्पिटल में जा और बैंडेज लगवा ले, इसके बाद सीधा घर पर आ जा। दोस्तों, मैंने अपने भाई के कहे अनुसार ठीक वैसा ही किया। मैं हॉस्पिटल में अपने आप को दिखवाकर घर के लिए निकल गया। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं कि बिलासपुर से मेरा गांव साठ किलोमीटर की दूरी पर है और अभी तो ये कहानी की शुरुआत है। घर जाने के दो तीन दिन तक सब कुछ ठीक चल रहा था। मैं अक्सर रात में बातें किया करता था। धीरे धीरे मैं रात में चलने लग गया, पर जब मैं सुबह उठता तो मुझे कुछ भी याद नहीं रहता था। मेरे घर वालों ने सोचा कि शायद सीने में हाथ रखने की वजह से इसके साथ ऐसा हो रहा है, पर इसके कुछ दिन बीत जाने के बाद एक बार मैं खाने की कढ़ाई को लेकर कहीं जा रहा था। उस वक्त मेरी माँ की नींद खुल गई। इसके बाद वो ये सब चुपके से देख रही थी कि अब ये आगे क्या करेगा। मैंने बाहर का गेट खोला और सीधा कब्रिस्तान की तरफ चलने लगा।
उसी बीच माँ ने मुझे जोर से चिल्लाकर आवाज़ दी, जिससे मेरी नींद टूट गई। जब मैंने इधर उधर देखा तो खुद को घर के बाहर पाया। मैंने तुरंत माँ से पूछा। मैंने उनसे कहा कि मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ। ज़्यादा कुछ ना सोचते हुए मैं घर जाकर फिर सो गया। दोस्तों, आपको एक बात बता दूं, मेरे घर के 200 मीटर के आसपास एक कब्रिस्तान है। खैर, इसके बाद मेरा अगला दिन तो बीत गया, मगर घर वालों ने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। फिर जब रात हुई तो मैं खाना खाकर सोने के लिए चला गया, पर मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। मैंने सोचा कि थोड़ी देर अपने मोबाइल में गेम खेल लेता हूँ, शायद गेम खेलते खेलते नींद आ जाए। मुझे गेम खेलते खेलते रात के कब 11 बज गए पता ही नहीं चला। फिर मैंने सोचा कि चलो अब सो जाता हूँ। इसके बाद मैं सोने लगा, मगर नींद नहीं आ रही थी। मैंने सोने की काफ़ी कोशिश की, मगर मेरी नींद आंखों से गायब थी। ऐसा करते करते रात के 2 बज गए। उसी दौरान मुझे किचन से बर्तन गिरने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने सोचा कि इस वक्त किचन में कौन होगा, चलकर देखता हूँ। पर दोस्तों, जब मैं किचन में पहुंचा तो मुझे वहां कोई भी नहीं दिखाई दिया। इसके बाद फिर मैं वापस अपने कमरे में जाकर सोने लगा। जैसे तैसे आधे घंटे बाद मुझे नींद आ गई। पर दोस्तों, इसके एक घंटे के बाद मैं किचन से वही खाना बनाने वाली लोहे की कढ़ाई लेकर घर से बाहर कब्रिस्तान की ओर जाने लगा। पर दोस्तों, अगली सुबह मैं तो अपने बिस्तर पर ही था, पर वो खाना बनाने वाली कढ़ाई मेरे पास नहीं थी। मैंने उस कढ़ाई को इधर उधर काफ़ी ढूंढा, पर वो मुझे कहीं नहीं मिली। इसके बाद मेरी माँ को याद आया कि उस रात को मैं कढ़ाई को लेकर कब्रिस्तान की ओर जा रहा था, कहीं कल रात भी मैं उसे वहां लेकर तो नहीं चला गया। माँ ने बड़े भाई को कब्रिस्तान वाली जगह पर भेजा, लेकिन कुछ ही देर बाद मेरा बड़ा भाई उस कढ़ाई को लेकर वापस घर आ गया। बस इसके बाद माँ समझ गई कि आखिर माजरा क्या है। मेरे भाई ने मुझे तुरंत बाइक पर बिठाया और पास ही के एक गांव में ले गया। वहां पर एक बाबा थे, उन्होंने कुछ झाड़ फूक किया, जिसके बाद हम दोनों घर पर आ गए। दोस्तों, वहां से आने के कुछ दिन तक तो सब कुछ ठीक था, मगर धीरे धीरे दोबारा वही शुरू हो गया। पर इस बार मेरी तबीयत भी बहुत ख़राब हो रही थी। मैं धीरे धीरे घर के सामानों को कब्रिस्तान में छोड़कर आ रहा था। यही सोचकर मेरे घर वालों ने सोचा कि इसे किसी बड़े बाबा जी के पास ले जाना पड़ेगा। एक दिन हम सब लोग उनके पास गए। उस दिन मैं और मेरा बड़ा भाई, मेरे दो दोस्त और पिताजी भी थे। हम सब तीन बाइक से गए थे। वहां पहुंचते ही बाबा जी ने मुझे देखा तो उन्हें सारी बात पता चल गई। उस वक्त बाबा ने मुझे एक नींबू पकड़ाया और मुझसे कहा कि अपनी मुट्ठी खोलो।
दोस्तों, आप यकीन नहीं करोगे, जो नींबू मेरे हाथ में था वो बिल्कुल काला पड़ गया था। इसके बाद बाबा ने एक ताबीज़ दिया और दो दिन बाद दोबारा आने को कहा। जाते वक्त उन्होंने कुछ सामान भी लिखवाया था जो कि हमें ही लेकर जाना था। दो दिन बाद जब हम बाबा जी के पास गए तो बाबा ने बताया कि आपके लड़के के ऊपर किसी बुरी आत्मा का साया है जो कि ऐसे नहीं जाएगी, उसे रात के ढाई बजे खाना खिलाना पड़ेगा, मगर तुम्हारे बेटे को घर के पास वाले कब्रिस्तान में अकेले जाना होगा, तभी जाकर ही ये आत्मा इसका पीछा छोड़ेगी। दोस्तों, ये सारी बातें सुनने के बाद मैं बहुत ज़्यादा डर गया। मैंने तो ये सब करने से साफ मना कर दिया था, पर बाबा जी ने मुझसे कहा कि तुमसे कुछ नहीं होगा। उन्होंने मुझे फिर एक ताबीज़ दिया और कहा कि तुम आगे जाना और हम तुम्हारे पीछे ही रहेंगे। दोस्तों, तब जाकर मैं कहीं राज़ी हुआ। इसके बाद मैं रात के ढाई बजे खाना लेकर आगे आगे चलने लगा। सच कहूँ वैसे तो मुझे बहुत डर लग रहा था, लेकिन मेरे पीछे बाकी सब भी आ रहे थे, जिसकी वजह से मुझे हिम्मत मिल रही थी। मैंने जैसे तैसे उस जगह पर खाना छोड़ा और आगे आ गया। सच कहूँ तो उस दिन के बाद से अब तक सब कुछ ठीक चल रहा है। और तो और मैंने इसके बारे में बाबा जी से ज़्यादा सवाल भी नहीं किए कि वो कौन थी, वो खाना क्यों मांग रही थी, आखिर वो मेरे पीछे क्यों पड़ी। बस दोस्तों, शुक्र है ऊपर वाले का कि आज मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बस इतनी ही थी ये कहानी। तो दोस्तों, देखा आपने, कई बार इंसान कुछ भी नहीं समझ पाता। सच्चाई जानकर इंसान इतना डर जाता है कि वो इस बारे में जानना तक नहीं चाहता। साथ ही दोस्तों, उम्मीद करूंगा कि आपको हमारी आज की ये कहानियां ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये कहानियां ज़रा सी भी पसंद आई हो तो कहानियों को लाइक, शेयर और कमेंट्स तो ज़रूर कीजिएगा। बाकी मैं तो आपको मिलता ही रहूंगा इसी तरह की रोमांच से भरी रहस्यमयी कहानियों के साथ। तब तक बस आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। चलता हूँ, बाय बाय।